आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि Colostrum प्राइमरली कंटेन कौन सी एंटीबॉडी कंटेन करता है for the baby. First option है आई जी ए, सेकंड है आई जी एम, थर्ड है आई जी के और फोर्थ है आई जी जी। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि Colostrum होता क्या है। Colostrum का मतलब होता है कि मदर का जो फर्स्ट मिल्क होता है जो कि baby को फीड कराया जाता है, उस मिल्क को हम कहते हैं Colostrum। और ये मिल्क जो होता है बहुत ही अच्छा होता है। इसके अंदर वेरियस टाइप ऑफ antibodies होती हैं, ठीक है, जो क्या करती है baby को स्ट्रॉन्ग बनाती है डिसीज से फाइट करने में। बेसिकली इसमें जो एंटीबॉडी होती है वो होती है आई जी ए, इम्यूनोग्लोबिन ए। और ये जो एंटीबॉडी होती है ये क्या होती है, अगर हम बोलें कि ये बहुत ही ज़्यादा रिच होती है किसमें, प्रोटीन के अंदर, ठीक है। और जब ये Colostrum मिल्क baby के अंदर आता है तो उसके अंदर एक इम्यूनिटी बनती है और उस इम्यूनिटी को क्या बोलते हैं हम, पैसिव इम्यूनिटी, जिससे कि उसके अंदर शक्ति आती है बीमारियों से लड़ने में। इसलिए एडवाइस दी जाती है कि मदर्स फीडिंग या फिर हम कह सकते हैं ब्रेस्ट फीडिंग जो होती है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है for the young one. Therefore हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ए वाला।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।